क्या नाम है आपका के पी सिंग बाद एड़गेट फिरोजाबाद उत्तर प्रदेश आप बहुत लिखते हैं कब आप बुद्धिश्ट बने हैं हम सन 1934 में बहुत बने उससे पहले क्या थे आप उससे पहले हमारे मा इसाई परवार से थी और पिता जी जो है हिंदू कह सकते डिली से थे अच्छा आप जो इतने पुराने बुद्धिश्ट आपके पिता जी बुद्धिश्ट है हमसे पहले गार्वार बुद्धिश्ट होगया फिरोजाबाद में बताते हैं के बावावा साब कि क्रांति युदार्ट हुई कि सतरह से वहां तो ब्हुत सारे लोग हमारे haa फ्रोयावाद में रहे जुन्होंने बाभाए था कगे चलाए बहुंक्त राजनेति की नहीं था वो सामज्च की मुवंच्ट था जिसकि मादद्यायों से बाभा साब में आने के बाद सभी प्रकार के आटमरों से चूट गए सभी प्रकार कुरीतियों से चूट गए और हमारा एक ही लच रहा है कि आर्थिक फायदा यह रहा कि हम लोग स्वाब लंबी बने हमारा अपना बिजनिस था सामाजिक फायदा सामाजिक फायदा यह है कि हम लोग स्व नुम्बर 26 नुम्बर 2019 में जिसमें आप लगबग 6-7 लाग रोपे खर्श करने वाले हैं तीनी तक लगाता है और पूरे देश में दोड़ रहे हैं और दिली में भी आए हुए है इस कारीकरम का उद्देश से क्या है इस कारीकरम का मूल देश है बहुत धरम बहुत समाज का बिकास करना और उसमें भी लच्छी है कि बहुत धर्म बहुत विक्षू बुद्ध विहार और बहुत समाज के निर्माण में जितने भी विवधान आ रहे हैं उनके समादान जूणना और इस मिनार के माद्दम से बौद्धों में जो विकृतियां है जैसे कानूनी विकृ है कि संबिदान के दारफ पचीज दो खाके अंतरगत जो बौद्धों को हिंदुलों से गवर्ण करिया जाता है उस समंद्ध में भी इस सेमिलार में बिचार भग्रवान बुद्ध नहें बहुत धराया था भगवान बुद्ध के संदेश को ही बहुत धरम कहते हैं क्या उ तेरह प्टक के अंदर बहुत सब्ध नहीं हैं लेकिन बुद्ध को मानने वाले को बहुत धी कहते हैं जैसे भगवान मारी मोद्ध को नहीं कहा कि मुझे मानने पूजा करना मूर्एं मत बनाना सेरीटान नहीं मूत करना हैं क्योंकि यह कुछ भॉगलिक परिस्तितियां भी ऐसी होती हैं एक प्रार्थना कोई महत्व नहीं है पूजे मी का मतलब जो होता है वो मानना मान सम्मान होता है पाली के अंदर इसलिए लोगों ने उसको गलत तरीके से लिया क्या आपने कोई वहां बहुत इसलिवी बनाया है हमारे फ्रोजवाद में तेरे बुद्ध ब्यार हैं और अच्छे संब्रत बुद्ध ब्यार हैं जिसमें हमारे यहां बड़े बंतिजी है पूज बदंत बुद्ध सरण माईस्तविर जी जो इस समय 91 साल के हैं उन्होंने बह समार्जीत रूप से बुद्ध बहुत बनाने की कूशिस की है क्या आपने कोई राष्टे लेवल पर कोई संस्था बराई हुई है जो सारे देश के बुद्ध एक हो और एक काईक्रम लगे हैं संस्था तो हमने यह काफी संस्था में काम किया है सबसे पहले हमने जो हम सन 55- से अंबिटकन वैपर सच चलाई थी काफी अरसे तक चली थी उसके बाद बहुत समाज उत्थान मासबा बनी है हमारे फ्रोजबाद में दबुद्ध सुसाइटी ऑफ इंडिया भी है भारती बहुत मासबा भी है प्रबुद्ध भारत फांडेशन भी है तमाम बहुत संस्त सब्सक्राइब करने के लिए तो हमारे विर्चुसंग है नहीं नहीं बताया है कि मेरे बाद संका नेत्रत करें नहीं और व्यक्ति नहीं करेगा व्यक्ति प्रदान नहीं है जाया है वह भुक्संग है धम को विकसित करने वाला पर्वासित करने वाला एक का अदमी होता है जिसको विक्षु संग मान सकते हैं या उपासक संग मान सकते हैं जब दम अपने अब बुद्ध एक्सपायर हुए थे तो उन्होंने ये कहा था कि धम यह दो सब्सक्राइन चलाएगा खर्याइब आप चलने लगए भगवान ने पेच्छा की थी बहुँत सब्सक्राइब किया तरह उसे पेच्छा की थी मुद्ध के जितने भी उपदेश हैं विशेश्च तोर पर विख्ष्यों के लिए यह किस से का उन्होंने जुम्मिदारी थी कि भगवान ने जो धम सिखाया धम बताया तो आपको साथ करके एक संग बनाने के लिए काम करना चाहिए या अलगलग नेता या अलगलग जो लोग बने हुए उनको धम्मे आना चाहिए बिख्यु संग एक ही है उसमें संग बैतन नहीं होना चाहिए हालांकि उसमें ही ओ गया है भारत में कहा कि लेकां ऐस लेका मेर्थ नहीं करता है हम लोग विख्यु के मामले महस्चिद नहीं महस्धि नहीं करते हैं समराड असोग ने भी नहीं किया किया किसमें कोई लच नहीं ता करने का लेकिन जब उन्होंने मोगल पुत्तिस नहीं देखा कि बहुत सारे लोग धर्म से बिम्मुक हों का इसा का वुट्तिस ने देखा तो उन्होंने मोगल पुत्तिस से कहा कि आप बलाईए और उनकी जब जब और उनकी मैं उतरवाओंगा कि मोगलेपुत पुत पुतारे भिक्कु नहीं टताता है विम्हेत थे अगर विक्कु अपने करें चिल नहीं चलता तो पासक को मांदरण देर देने मना कर कई तो नहीं पैसे क्या शाश प्रयास de तो किस चंतन सादारा है थार इस पर पूरा प्रयास किया जाता है कि लोग धर्म को सीखंगे जाने उसके बाद माने अब नहीं कि सिखाने वाला ही ट्रेंड नहीं अब तो तमाम साय्च यसा है कि सायच के मादेम से भी आदमी सीख सकता है जिस्थों के मादेम से चाहिए ज Sel你們 ज्यादा नहीं जानता है उसी स्थिती में उन्हें क्या करना चाहिए उपासक जैतना जानता समको इतना पता सिस smack सब्सक्राइब को भिक्कूगी भूमिका में आना चाहिए जे आवस्तिक भी नहीं है और आवस्तिक भी है चलिए ठीक है कारेंगर की आपको सुपकामना है धन्यवाद थैंक यू झाले आवस्तिक भी है और कuurी कोरेंगर कारेंगर कता है भी है आ पना चाहिए